हलो दोस्तो केसे हो आप सब उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे तो दोस्तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे यूसफुल टिप्स एंड ट्रिक्स लेक्स लेक्ष आई हूँ जिससे देखने के बाद आपकी जो बड़े-बड़े मुस्किल काम है वो भी आसान हो जाए कि कोई सा भी अचार छो हो गुख नाता है लंब टायम तक लखने पर तो यहां मैंहें गुंदेग अचार लिए हैं यहां थोड़ा सा कुछ ऐसा डालेंगे जिससी क्या है कि अचार बिल्कुल भी खराब नहीं होगा तो इसके लिए हम लेंगे विनिगर तो यह विनिगर देखिए आपको थोड़ा सा ही लेना और आपका 1 kg दो किलो अचार है जिए सब से बेख़ण डालना है यहां क की एक किलो से भी यह कम है तो यहां में थोड़ा सा ही यह विनिगर डाल देती हूं तो वाइट वाला अगर विनिगर है तो वही डालेगा क्योंकि अचार की लिए वाइट वाला जो विनिगर होता है वो सबसे बेस्ट रहता है तो चलिए ये भी एक हमारी योसफुल टिप्स थी अगला देख लेते हैं यहां देखे मेनिलिया है मांग तो अभी गर्मिया है और गर्मियों में अगर हम मांग लगाते हैं तो वो पूरे फेल जाती है या फिर उठ जाती है और जर्मियों में तो मेरत अभी वेसलें नहीं है सर में क्या है कि इदर उधिर बिकर जाता है फूरा लाग सा हो गाता है तो इसको हम केसे लगाए ताकि ये एक जगह पे टिकी रहे और विलकुल भी क्या है कि यह देखने में खराब ना लगए तो यहां आप देख सक्ते जैंदक मैं यहाँ में बोड़ी लोशन ले रहा हूं यह भी बूट बड़िया काम करता है तो यहाँ आपको हल्का सा एख़े आप देखोगे कि इतना फरफेर तरीके से ही लगे गए इस वीर चली त्लै depends कि दम लिख सकते हूं कितना बढ़िया तरीके से ही लगी है तो ना तो अब यह देखे जटकेगी और एकदम सही से लग जाएगी तो यह बहुत यूसफुल है इस तरह से आप मांग में वेस्लिंग बोडी लोशन आप चाहे तो नारिल का तेल भी यहां पर लगा सकती है क्योंकि गर्मिया है और गर्मियों में अगर नारिल तेल आप ल तो इसलिए हमें तयारी करनी होगी मटकी की तो देखिए अभी मेरे पास नया मटकी नहीं है पुराना ही है तो उसी से हम पानी केसे ठंडा कर सकते हैं और जिनके पास फ्रीज नहीं होता है वो मटकी से पानी केसा ठंडा ठंडा कर सकते हैं तो आज की वीडियो बहुत ही य पाने भी इसमें जम चुका है तो मैं थोड़ा सा यहां पर कोल गेट लगा कि और अच्छे से पहले इसको साफ करूंगी यहां आपको इस वीडियो में डोगी के पेर दिखते होंगे आपको आप उसे इम्नोर करें क्योंकि जब मैं यह वीडियो बना रही तो इसको बार-बा अच्छे से साफ करके दिखाती हूं कि कोल गेट से यह कितना बढ़या तरीके से साफ हो जाता है तो इसलिए हमने यहां पर कोल गेट का यूज किया है क्योंकि अगर हम साबून सरफ से अगर इसको साफ करते तो यह अच्छा नहीं साफ होता तो यहां देखे मैंने ले लिया है मैं वीडियो को पूरा देखिए आपको clear दिखा रही हूं ताकि क्या है कि आप भी अच्छे से समझ पाएं क्योंकि अगर मैं याप इस पीड में कर दूंगी और कुछ आपको इसी दिक्कत भी हो जाएगी जिससे क्या है कि आपको होगे कि जो आपने दिखाया है वो तो हुआ है नहीं इसलिए मैं आपको पूरा वेसे ही दिखा रही हूं जैसे कि मैंने यूज किया है और फ्रीज अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और ज्यादा ज्यादा शेयर जरूर करें यहाँ देखिए आपको अच्छे स इसको मसल के साफ कर लेना है तो चलिए मैं यहाँ पर वीडियो को तोड़ा स्पीर में कर लेती हूं और फेस लो से कॉमेंट भी आ रहे थे कि हमारे पास फ्रीज नहीं है तो हमें कुछ ऐसा वीडियो शेयर करें जिससे क्या है कि फ्रीज के बगर ही हम अपने काम को आसान क जिससे कि मेन हमारा होता है कि सबजी को हम केसे रखे गर्मी में खराब ना हो दूद को हम केसे रखे वो गर्मी में फटे ना और पानी को हम केसे ठंडा रख पाए अगर किसी के पास पुरानी मटकी है नया मटकी नहीं है तो उसको हम केसे ठंडा रख सकते हैं अपने पानी मटकी लेके आई हूं और आम में दो लेती हूं एक बार के लिए जब भी आपको इसा भी मटकी यूज करें चाहे नया हो या फूराना उसको धोईएगा जरूप और दोते समय आपको हाथ बिल्कुल भी अंदर नहीं डालना है मटकी में नहीं तो पानी अच्छे से ठंडा न नहीं करनी है इसको पानी नहीं पहलए झाल अपकर दो प्राइगे तो यह एक बहुत ही यूस कुल है गर्म्यों के लिए जरूर इसको ट्राइ इसको समय और आगला मेरा वगा दैके बिस्कित को लिएक बिस्कित को चाहें हम केसे भी रकते लेकिन इसमें हिली ुलकी पुल इससे बिल्कुल भी बच्चे नहीं खाते हैं, बिस्कुट को एसे वेस्ट करना पड़ता है, तो यहां देखी हम थोड़ा सा डाल देंगे चीनी और अच्छी से इसको पेक करके रख देंगे, बहुत ही यूस्फुल टिप है, जरूर इस तरह से आप ट्राइ करिएगा, अग कुछ ऐसे भी चीज ले सकते थे, जैसे की चीनी, तो चीनी आपको इसमें बिल्कुल भी नहीं डालनी है, अगर आप चीनी डाल दोगे तो गर्मी में मेल्ट होके यह जम जाएगा, तो यह एक बहुत यूस्फुल है, आपको देखिए, इलाइची डालना है, इलाइची मे चोटा डिबा मैंने लिया है, तो इसमें मैं दो-तिन इलाइची डाल देती हूँ, तो चलिए देख लेते हैं, अगला मेरा टिप होगा देखिए, ब्रेड को लेकर, हम क्या करते हैं, कि ब्रेड देखिए, जब भी आदा रह जाता है, तो इस तरह से इसको लपेट के रखत अब यह बिल्कुल भी देखिए, नहीं कुलेगा, और यह एक बटन की तरह यह यूज हो जाएगा, तो आपको यह तरीका कैसा लगा, कोमेंट करके जरूर बताइएगा, अगला मेरा टिप होगा देखिए, पोलिथिन को लेकर, पोलिथिन हम क्या करते हैं, इस तरह से खींच के, और जहां मैं देखिए, वीडियो में कर रही हूँ, सेम आपको इसे ही करना है, अब देखिए, आपको क्या करना है, इस तरह से इसको लपेटना है, इस से देखिए, अच्छे से कवर भी हो जाएगा, और क्या है कि यह बिखरे भी नहीं, तो थोड़े से स्पेस को यहीं पर एंड करती हूँ,